हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे सेवन डिस्ट्रिक्ट्स और गेम्स स्ट्राइकर्स के बीच में दोस्तों जो आज C B F S T ten league का मैच खेला जाएगा उस मैच के बारे में बात करेंगे दोस्तों। और इस वीडियो में मैं आप लोग को सभी प्लेयर्स के बारे में बताऊंगा, कौन-कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं दोस्तों जिन्हें आपको अपनी टीम में लेना है और ऐसे कौन-कौन से प्लेयर हैं जो आज के मैच में दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के दावेदार रहेंगे। ठीक है, तो वीडियो को आप लोग पूरा देखें तो चीज़ों, चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएगी। चैनल पे दोस्तों नए हो तो चैनल को यार सब्सक्राइब करके रखो। टेलीग्राम से अगर आपके भाई से नहीं जुड़े हो तो बिल्कुल आप लोग टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाओ। लिंक दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ टेलीग्राम का लिंक, और कमेंट सेक्शन में भी है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, टॉस एंड लाइनअप के अपडेट, कैप्टन वाइस कैप्टन के सजेशंस, बहुत सारी चीज़ें होंगी। मैं सिर्फ टेलीग्राम पे आपको अपडेट करूँगा। हमारी तरह भी आप लोग अच्छा खासा अमाउंट विन कर सकते हो। बिल्कुल आप लोग टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना। लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में फिर से बता रहा हूँ, वहीं से ज्वाइन होना है आपको। ठीक है, कहीं और से ज्वाइन मत होना, सर्च मार के भी नहीं आना, वरना फेक चैनल्स भी बन चुके हैं। चलिए दोस्तों बात करें मैच के बारे में। तो दोस्तों मैच की तरफ आगे बढ़ने से पहले आप ये रिकॉर्ड आपको पता होना चाहिए। SVDJ की टीम जो है अपना एक मैच खेली है, टी टेन का फर्स्ट मैच है। पहले इससे पहले टी ट्वेंटी का मैच खेली थी, आपको पता भी होगा। टी टेन का मैच हारी है दोस्तों। और वहीं पे ZGS की टीम है अपना लास्ट जो पाँच मैचेस खेली है ये टी टेन के, उसमें दोस्तों ये अपना तीन मैच जीती है और दो मैच हारी है। तो इसका रिकॉर्ड अच्छे है, अच्छा है और यहाँ के प्लेयर्स भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ आपको देखने को मिलेगा विकेट्स पे, यहाँ पे पेसर्स को दोस्तों ज़्यादा हेल्प है एज वेल स्पिनर के मुकाबले। तो पेसर्स यहाँ पे अच्छा करते हैं और एवरेज स्कोर देखें तो 93 का एवरेज स्कोर आपको दिखेगा। चलिए बात करें प्लेयर सिलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगे गुरबाज, जो कि एक काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं और टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं दोस्तों। साथ ही विकेट कीपिंग से आपको पॉइंट दे करके जा सकते हैं, तो इनको बिल्कुल ट्राई करके चलना। बैटिंग काफ़ी शानदार है इनका और विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे करके जाएंगे तो मैं टीम में लेकर के चलूँगा। यहाँ पे एस तरीक दिखेंगे आपको, विकेट कीपिंग करेंगे, लेकिन थोड़ा बैटिंग इनका कोई फिक्स नहीं रहता, कभी भी दोस्तों किसी भी नंबर पे बैटिंग करने के लिए आ सकते हैं ये। बाकी कैचेस वगैरह काफ़ी अच्छा करते हैं, स्टंपिंग के भी पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे इनके। ठीक है, तो एक बेनिफिट ये चीज़ रहेगा, विकेट कीपर है और थोड़ा बहुत रन्स कर दे तो वहाँ से भी आपको पॉइंट दे करके जा सकता है। लास्ट मैच में देखो अड़तालीस पॉइंट दिया था और वो सभी पॉइंट्स दोस्तों इसके कैच और स्टंपिंग रन आउट के आए थे। यहाँ पे देख सकते हो कैचेस के ही पॉइंट्स, यहाँ पे पाँच कैचेस लिया था उसने, बैटिंग आया नहीं था। तो आप चाहो तो बैटिंग के लिए इग्नोर कर सकते हो इसको। ए सलीम का दोस्तों बैटिंग के बहुत कम चांसेस है, तो इनको तो मैं प्रेफरेंस नहीं दूंगा। बैटिंग सेक्शन की तरफ आए तो दोस्तों एस अली रेफाई हैं, ये दोस्तों ओपनिंग पे बैटिंग करने आए थे लास्ट मैच में और वन डाउन या फिर ओपनिंग पे आए थे और अच्छा खासा इन्होंने बैटिंग किया था।
लेकर के चल सकते हो। पच्चीस पॉइंट दिए थे, ड्रीम टीम में थे, तो आज के मैच के लिए ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। एस अरमान है दोस्तों, उतने अच्छा प्लेयर नहीं है ये, और इसका एडवांटेज दोस्तों बैटिंग के पर्पज़ से बोले तो बहुत कम है, परफॉर्मेंस बहुत डाउन रहता है इनका, तो लेकर के नहीं चलूँगा। जे उल्ला खान है, चाहो तो लेकर के चल सकते हो आप लोग अपनी टीम में, लेकिन अभी के लिए दोस्तों मैं इसको वेट किया हूँ, ठीक है। मेरे पास इनसे भी अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, मैं उन पर फोकस करूँगा। बाकी नीचे से दोस्तों एस आमीन को लेना चाहो तो इनको ट्राई करके चल सकते हो। और ये दोस्तों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है, एक चीज़ बताऊँ, हालांकि सोलह परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन प्लेयर काफ़ी शानदार है, पॉइंट्स दे करके जा सकता है, ट्राई करके चलना है इसको। मैं ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ आता हूँ। नीचे के जो प्लेयर हैं उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। अगर यहाँ से दोस्तों आ, आ, ये जो प्लेयर है फर्नांडिस, अगर ये खेलेगा तो आप ध्यान दे करके चलना है, एक अच्छा ऑप्शन रहेगा ये खेलता है तो। बाकी के प्लेयर में दोस्तों यहाँ पे एल सिंह बजवा है, ये भी एक अच्छा ऑप्शन होना चाहिए, लेकिन ये बहुत स्लो बैटिंग करता है। बाकी दोस्तों टिक के खेलता है, खेलेगा तो देख लेना, ध्यान दे करके चलना। यहाँ पे आपको दिखेंगे ईसा खेल, ईसा खेल भी दोस्तों ओपनर प्लेयर है और SVDJ की तरफ से ओपन करता है। हालांकि परफॉर्मेंस दोस्तों लास्ट मैच में देखने को नहीं मिला, लेकिन इसको ट्राई करके चल सकते हो आप लोग, अच्छा ऑप्शन रहेगा आपके लिए। ऑलराउंडर सेक्शन में पलोनी है, लास्ट मैच में सिक्सटी सिक्स रन की शायद इनिंग खेला है और काफ़ी अच्छा इनिंग खेलता है, बॉलिंग भी कर सकता है ये टी टेन में, ठीक है। और बॉलिंग के रिकॉर्ड्स भी हैं इनके, तो इनको तो बिल्कुल लेकर के चलना, ड्रॉप मत करना इस प्लेयर को, इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये प्लेयर, ठीक है। यहाँ से दोस्तों आपको दिखेंगे बदमी, और बदमी भी दोस्तों काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखता है और अच्छा खासा दोस्तों ये बॉलिंग भी करा लेता है और साथ ही दोस्तों थोड़ा बहुत आपके लिए रन्स भी कर सकता है। तो लास्ट मैच में एक ओवर ही डाला था, उसमें दोस्तों एक विकेट लेकर के गया था, तो आप चाहो तो इनको कंसिडर कर सकते हो। देसाई भी दोस्तों आपके लिए एक से दो ओवर की बॉलिंग बिल्कुल करता दिखेगा, कंसिडर करना रहेगा तो इनको भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। देसाई अच्छा बॉलर है और अच्छा खासा बॉलिंग कर सकता है, right arm off off spin करेगा और बदमी दोस्तों ये भी लेग स्पिन करता है, तो इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को जरूर ट्राई करना लेने के लिए। एम इस्माइल है दोस्तों, ये भी लास्ट मैच में दो ओवर की बॉलिंग किया था और काफ़ी अच्छा बॉलिंग करता है ये, इसको लेकर के चलना। ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है लेकिन इंपॉर्टेंट रहेगा। बी आघस हुसैन है, लास्ट मैच खेला जरूर था लेकिन दोस्तों बॉलिंग नहीं किया था ये, ठीक है, लेकिन ये बॉलिंग करता है जनरली टी ट्वेंटी के अंदर आपने देखा होगा इसको बॉलिंग करते हुए, तो देख लेना, लेना रहेगा तो इंपॉर्टेंट तो रहेगा ही प्लेयर। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए थोड़ा अवॉइड कर सकते हो इसको, बहुत लोग कैप्टन वाइस कैप्टन देंगे लेकिन आप थोड़ा अवॉइड कर सकते हो। नादिर हुसैन है, ये भी दोस्तों लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया था, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लास्ट मैच इसने बॉलिंग भी नहीं करा ना बैटिंग करा। ये टी ट्वेंटी में हालांकि बैटिंग कर रहा था, सी बी एफ एस का जो टी ट्वेंटी लीग था उसमें बैटिंग बॉलिंग दोनों इसको मिल रहे थे। बाकी नीचे के जो प्लेयर्स हैं यहाँ पे दोस्तों एम अजहर है, खेलेगा तो इसका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, इन पे ध्यान दे करके चलना। नेहरू है दोस्तों, ये भी खेलता है तो बिल्कुल इनको, इनको भी प्रेफरेंस दे करके चल सकते हो। बाकी के प्लेयर उतने इंपॉर्टेंट नहीं है।
मैं बॉलिंग सेक्शन की तरफ आता हूँ सीधे यहाँ से आघा को देख लेना दोस्तों, यहाँ पे आघा को लेना चाहो तो मैं बिल्कुल मना नहीं करूँगा, एक अच्छा ऑप्शन है और सभी के टीम में लगभग रहने वाले हैं, कभी भी बॉलिंग करने के लिए आ सकता है। बॉलिंग सेक्शन की तरफ आ जाएँ तो एफ अल्ताफ़ हैं, काफ़ी अच्छा बॉलिंग करते हैं। लास्ट मैच में दोस्तों शायद इसने चार विकेट लिया था और काफ़ी अच्छा बॉलिंग कर रहा था दोस्तों, तो लेकर के चलो एक सौ चौंतीस पॉइंट दिए थे लास्ट मैच में, इंपॉर्टेंट रहेंगे। टी भारती हैं, अठहत्तर परसेंट सिलेक्शन है, लास्ट मैच में छिहत्तर पॉइंट दिया था और काफ़ी बढ़िया बॉलिंग कर रहा था दोस्तों, दो विकेट लेकर के गया था। अच्छा ऑप्शन रहना चाहिए आपके लिए, बिल्कुल अपनी टीम में लेकर के चलना है इस प्लेयर को। एन अजीज हैं, ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छी बॉलिंग करता है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, बिल्कुल प्रेफरेंस देना। बैटिंग बॉलिंग फर्स्ट ये हो चाहे बॉलिंग सेकंड हो, इसको बिल्कुल टीम में लेकर के चलेंगे अपन, ठीक है। नीचे से दोस्तों एम अली हैं, ये भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन होने चाहिए बॉलिंग के लिए, अच्छा खासा बॉलिंग करता है, रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है, मैं टीम में बिल्कुल लेकर के चलूँगा दोस्तों। यहाँ से एक प्लेयर मुझे और लेना है डी को, लेकिन दोस्तों उसके लिए थोड़ा सा सिलेक्शन कम हो रहा था। बी हुसैन आघा को मैं दोस्तों यहाँ पर ड्रॉप करने का सोच सकता हूँ या फिर यहाँ से एम इस्माइल को ड्रॉप करने का सोच सकता हूँ, क्योंकि मुझे ये प्लेयर चाहिए। और ZGS की टीम पहले बॉलिंग करे तो दोस्तों इनके जो प्लेयर्स हैं मेन प्लेयर, इनको तो आपको मिस नहीं करना है, इनको लेकर के चलना है, क्योंकि ये दो दो ओवर की बॉलिंग करेंगे। D Qureshi, M Ali, T Bhatti, F Altaf, ये दो दो ओवर की बॉलिंग करने वाले प्लेयर है ना, तो इनको तो बिल्कुल नहीं ड्रॉप करना। इस्माइल का देख सकते हो दोस्तों, इसने भी लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया था, सात परसेंट सिलेक्शन है बिल्कुल, लेकिन इसको मैं टीम में ज़रूर सजेस्ट करूंगा, लेकर के चल सकते हो इस प्लेयर को, ठीक है। इतने में तो मेरे सारे प्लेयर्स आ जा रहे हैं, बाकी यहाँ से ओ रहमान भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन है, जो कि दो ओवर की बॉलिंग करेगा, साथ ही दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करता है, तो इनको लेकर के चल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे अगर रहीमी रहमानी खेलेगा तो इसको भी प्रेफरेंस देकर चलना। आर घोष ये भी अच्छा ऑप्शन रहेगा। नीचे से खतक अगर खेलते हैं तो ये भी काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, अगर खेलेंगे तो बिल्कुल फोकस करके चलना दोस्तों, ठीक है। अभी के लिए लेकिन मैं यहाँ से इस्माइल को लेकर के जा रहा हूँ और ये मेरी दोस्तों इस मैच की डेमो टीम है। यहाँ पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ आप लोग के लिए तो देखो पनोली एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, टी भाटी एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन इनको दे सकते हो, और अल्ताफ दोस्तों काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे सीवीसी के लिए, तो इन पे ही फोकस करना। तीन चार जो प्लेयर्स हैं बॉलर पे ज़्यादा फोकस करना कैप्टन वाइस कैप्टन का, और ZGS की टीम पहले बॉलिंग करे तो और भी ज़्यादा बॉलर्स पे फोकस किया जा सकता है दोस्तों। तो ये तीन प्लेयर जो हैं इन पे ही मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए जाऊँगा। बाकी दोस्तों जो मेरी फाइनल टीम रहेगी ना वो मैं दूंगा आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो फोर्टी नाइन परसेंट लोग आ रहे हैं पनोली के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन, आप चाहो तो इनको वाइस कैप्टन दे सकते हो और वो कैप्टन इधर से किसी प्लेयर को दे सकते हो, ये चेंजेस कर सकते हो। बाकी दोस्तों अभी के लिए ये मेरी डेमो टीम बन जाती है और फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी आपको, जैसे बता चुका हूँ। टेलीग्राम को ज्वाइन ही कर लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.